हेलो दूस्तों रेक्णिर उसमें आप लोग का स्वागा थे और आज की रेक्णिर शुरू करते उससे पहले मैं आपसे कल पूछा था कि शाओमी मी A3 की प्राइस से क्या आप खुश है लगबक से 40,000 लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया वोट दिया और उसमें 61% और प्राइश थोड़ी कम हो सकती थी नो में भी काफी सारे लोग थे मतलब येस को छोड़के बाकि तो सब गमगीन थे माइक टेश चोड़ो एने दोस्तों बहुत गरमा करें टेक्णिर आज भी लेकर आ गया हूँ ऐसे हसते रही है मुझे आपको हसाना बहुत अच्छा वैसे दोस्तों लाइक टार्गेट बढ़ा देते 30,000 लाइक्स कर दो यार और कुछ नहीं 30,000 लाइक्स कर दो बहुत मजाएगी वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करो और फटावट से आज की ट्रेक में शुरू करते हैं तो पहले कबर की बात करते हैं यहाँ पर गूग कर दिया है सब कुछ एकदम चकाचक कर दिया है एकदम material डिजाइन आपको वहाँ पर दे दिया है वैसे आप अगर अभी आप अपना प्लेश्टूट देखेंगे मेरा तो हो गया मुझे पता निशायद आपका भी हुआ रहेगा तो नीचे टैब्स पूरे गेम्स एप्स पूरा category वाइस आपको दे दिया है इंटरफेस जो है वो भी चेंज कर दिया है थोड़े बहुत नए features उसने उसके अदर add किया है जरा आप खो देंगे तो आपको पता चलेगा और जब डाउनलोड रता है तो उसकी loading और वगरा वगरी की चीज़े उनने वहाँ पर change कर दि जियो की जै हो जै हो सॉरी मतलब मुझे से लगता हूँ शायद आप भी घर के अंदर ऐसा करते होगे क्योंकि इसके रीजन भी हो दोस्तों वैसे जियो फाइबर जब से यह अराउंस हो आए अभी तो कमर्शिली भी नहीं आए फिफ्ट सप्टेंबर के बाद से ही होगा त अभी एटल भी बताया जारे कि वो एक नया प्लान लेके आ रहा है जिसमें वो आपको फ्री एच्जी टीवी और फ्री सेटप बॉक्स प्रोवाइट करेगा जैसे कि जीओ फाइबर में वेलकम उफर था ना एक साल का अगर आप प्लान लेते तो आपको फ्री 4K TV 4K लड़ते रहो यार लड़ते रहो फाइदा हमारा यह और क्या तो सैमसंग की तरफ से ख़बर आ रही है और आज दो खबरे निकल करा रही है पहली खबर की बात करें तो सैमसंग गेलक्सी M30S जी हां M30 का जो सकसेसर बनके आएगा पहले तुम आपको अपनी तरफ से पक्क खो रहा है तो इसका मतलब यह बहुत जल्दी लौच होने वाला है वैससे सैमसंग एलक्सी M30S में आपको 6000 अमेज की बैटरी मिलेगी और Exynos 9610 वाला प्रोसेसर होगा हाडवर में बहुत चेंजिस होगी M30 में Exynos 7904 था और वहाँ पर 54 अमेज की बैटरी तो इसमें आप पर एक पेटन सामने निकल कर आया जहां पर सैमसंग का यह एक फोल्डेबल स्मार्टफोन जो देखा गया है जिसमें यह वर्टिकल ही जो आउटसाइड की तरफ जो फोल्ड होता है मतलब यह जो फोन ऐसा करके फोल्ड कर दो तो वह फोल्ड हो जागा फिर आप उसका जो इस्तिमाल कर सकते है अब यह सिर्फ एक पेटन्ड है पहले तो पुराना वाला तो फोन लेके आओ भार जो तूड गया था इसे कारेज की तरह फड़ गया था उसके बाद हम इस फोन की तरफ आगे बढ़ते लेकिन पेटन्ड देके काफी कूल लग रहा है कि फूचर में वर्टिकल फोल्डेबल फोन्स आएंगे जो थोड़ा सा कन्वीनेट भी मुझे लगता है वैसे आपके खहले फोल्डेबल स्मार्टफोन के बारे में आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो अब दोस्तों शाओमी की तरफ से ख़बर आ रही है और दोस्तों आज की सबस वगरा निकल कर आए थे अभी वैसे मीडिया टेक ने भी ऑफिशली पोस्ट करके एक नयाप उन्होंने पोस्टर शेयर किया कि बाई रेड्मी नोटेट जो सीरीस होगी उन्हें आपको हीलियो जी नाइंटी टी वाला जो वह प्रोसेसर मिलेगा और इसी जिसको बहुत पह कुछ याद आया रेड्मी के 20 के 20 प्रो जैसा अदम पीछे लग रहा है यहां पर आपको पीछे एक तरफ ट्रफ ट्रिपल क्यामरा नीचे फिंगर पिंगर पिंट स्कैनर और साइड में आपको एक चौता कैमरा ओट दिगरा तो यह रेड्मी नोटेट प्रो होगा जिसमे मस्त मारा ना रेड्मी के 20 के 20 प्रो जिस होगा वैसे मैं बहुत एक्साइटेड हो दोस्तों क्या आप एक्साइटेड है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं वैसे यहां पर दोस्तों लगे हां तो शामी का जो मी मिक्स 4 है यह जो स्मार्टफोन है अगले महीने जो चाइना में जाएगा अभी तक जितने भी Android के स्मार्टफोन आए यह उनमें सबसे पावफुल स्मार्टफोन है इसकी कुछ स्पेक्स यहां पर लीक हुए और इसा बता है ज़िए कि स्नैप्डेगन 855 प्लस वाला प्रोसेसर मिलेगा 12GB की रैम 1TB के आपको स्टोरेज मिलेगी 30W का फास्ट चार्जिंग भी होगा 4500 मिच के आपको बैटे मिलेगी पीछे चार क्यामरेस मिलेगी उसमें 108MP वाला होगा जो तो अगले साल होने आने की बात हो रही थी है लेकिन वो Xiaomi का Mi Mix 4 में अभी आएगा और हाँ डूल आपको सेल्फी भी मिलेगी 24MP भी होगा और प्लस 2MP वाला ऐसा कुछ है तो यह इतन गरम तवे को बैटा हुआ है गरमा गरम चीज़े कर रहा है तो Realme यहाँ पर दोस्तों उनके चीफ मार्केटिंग ऑफिसर है वीवो पर उन्होंने नया पोस्ट करके यह बता है कि हम बहुत ही जल्दी एक नई सीरिस वाला Realme स्मार्टफोन लांच करें जिया अपर उन्हों बहुत पाउफुल होगा और शायद से गेमिंग स्मार्टफोन आ सकता है और उसकी बात हमें अभी देखने को मिल सकता है वैसे आपको क्या लगता है यह कौन सा फोन होगा कौन सा प्रोसेसर होगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो यह दोस्तों ओपो की तरफ से ख तो यह कुछ इस तरह की का विडियो स्टेबलाइशन आपको ओपो के रेनो 2 में मिलेगा मतलब बहुत ही कमाल की चीज़ आपको मिल रही है और चार कैमेरे होगे यह होगा स्नैप्रेकर 730 जी होगा वगरा वगरा मेरे पास कल तक यह फोन आने वाला है उसके बाद तो तो उतना तो चलो ठीक है लेकिन Nokia 7.2 एक्जिस्ट करता है लीक्स और रूमर्स से बाहर निकल कर आ गया और लाइफ फोटो यहाँ पर इसकी निकल कर आ चुकी है अब यह जो जीस के कुछ एक्जीकुटिव है जीस वाला कैमरा होता है न फोन में यह उसके देखेंगे सर्कुलर कटाउट है उसके बिच में आपको ट्रिपल कैमरा फ्लेश वगर दिख रहा हो नीचे फिंगर प्रिंट स्कैनर रहे तो यह लोकिया 7.2 जो कुछ तरिक होगा उसके अलावा क्या कुछ खास होगा क्या प्राइस होगी यह तो 5th September की टाइम पर ही पता लिया होने वाला था मतलब 20 मिलियन डॉलर का उनका कुछ लफड़ा चला था उसके दो दिन बाद ही नासा का उनको 1.6 बिलियन डॉलर का कॉंट्रेक्ट मिला कितने लखी है न तो आज की रिखनेसे पर कता मुत इमित करता आपको आज की रिखनेस पसन आएगी अगर आपक को पसंद आए तो अब जरूसे इस वीडियो को लाइक करिए मैंसे आप लोग के लिए डेले टिक नूस लाता हूंगा आप लोग को ऐसे ही अपडेट करता हूंगा मिलका है आप से एक लिए वीडियो के साथ तिल देन वे ग्रेट डे इंड आलवेस कीप स्मालिक